जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप makar rashi वालों के लिए एक बहुत ही सुखदायक वीडियो लेकर के आया हूं, जिसे सुन करके आपके कानों में शीतलता घुल जाएगी। मित्रों, ये जो वीडियो है ये है दैत्यगुरु शुक्र के उदय होने के संबंध में, क्योंकि अभी वे अस्त चल रहे थे सूर्य के प्रभाव से। तो चलिए जानते हैं क्या है मामला और शुक्र के उदय होते ही आपके जीवन में क्या-क्या सुनहरे बदलाव आएंगे वो सब हम जानते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की भांति एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 8540096730। ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। देखिए मित्रों, आमतौर पर सभी जानते हैं कि दैत्यगुरु शुक्र, ठीक है, केवल शुक्र कहते हैं, आप समझ जाइएगा, शुक्र ग्रह का संबंध हमारे जीवन की सुख सुविधा, विलासिता, धन, वैभव, स्त्री सुख, पुरुष सुख, इन सब से लिया जाता है। सौंदर्य, आकर्षण, सम्मोहन, संगीत, ये कला, इन सभी के कारक शुक्र होते हैं। और विश्वास मानिए, जिनकी कुंडली में शुक्र मजबूत स्थिति में है, उनके जीवन में ये सारी खूबियाँ होती हैं। उन्हें जीवन भर सुख सुविधाओं की कमी नहीं रहती है। उनके चेहरे पर एक आकर्षण होता है, एक खिंचाव होता है। जैसे कि कभी-कभी आपको लगता है कि आप सुंदर हैं, लेकिन कोई आपको देखकर अट्रैक्ट नहीं होता, तो इसका मतलब आपका शुक्र कमज़ोर है, यही होता है। तो जिसका शुक्र मजबूत होता है उससे लोग अट्रैक्ट होते हैं, उससे संबंध बनाना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं। जिसका, जिसका शुक्र मजबूत होता है वो आर्थिक स्थिति उसकी अच्छी होती है और उसके जीवन में भोग विलास के सामग्रियों की कमी नहीं होती है। लेकिन वहीं जिसका शुक्र कमज़ोर होता है उसे किसी न किसी प्रकार का यौन जनित रोग यानी गुप्त रोग जरूर लग जाता है, वो चाहे स्त्री हो या पुरुष हो। जिसका शुक्र खराब होता है उसके परिवार में हमेशा बिखराव बना रहता है, परिवार में कभी एकता नहीं बन पाती है। दूसरी बात, जो लोग, जो पुरुष स्त्रियों का अपमान करते हैं और जो स्त्रियां हमेशा ये पुरुषों का अपमान करती हैं, ऐसे लोगों का शुक्र अच्छा भी अगर हो थोड़ा बहुत तो वो भी बुरे परिणाम देने लग जाता है। तो इस मामले में हमेशा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि शुक्र का महत्व क्या है, ये पुरुषों के लिए शुक्र स्त्री है और स्त्रियों के लिए शुक्र पुरुष है, ऐसे जानना चाहिए। तो इसीलिए अपने शुक्र को बिगड़ने न दें, अगर बिगड़ा हुआ है तो उसे बनाएं, ठीक है। तो चलिए हम जानते हैं क्या है मामला। देखिए मित्रों, 3 अगस्त 2023 को दैत्यगुरु शुक्र कर्क राशि में ही सूर्य के प्रभाव में आने से अस्त हो गए थे।
अब सूर्य के नज़दीक कोई भी ग्रह चला जाता है तो उसे तारा अस्त माना जाता है, और जब शुक्र अस्त हो गए तो इसका मतलब कोई भी शुभ कार्य, मंगल कार्य नहीं होगा। दूसरी बात, शुक्र अस्त हो गए, इसका मतलब आनंद, भोग विलास, उत्तम स्वास्थ्य, मान सम्मान, कारोबार में तरक्की, ये सब भी रुक जाती है। आपने पिछले 3 अगस्त से अभी तक के बीच में अनुभव किया होगा कि आपके कामकाज में परेशानी आई होगी, काम धंधे में परेशानी आई होगी, पैसों को लेकर परेशानी आई होगी, पार्टनरशिप में परेशानी आई होगी, वैवाहिक जीवन में मतभेद हुआ होगा, ये सब स्थितियां आपको देखने को मिली होंगी। लेकिन प्रसन्नता की बात यह है मित्रों कि आज 18 अगस्त 2023 को शुक्र तारा उदय होने जा रहा है, शुक्र ग्रह उदय होने जा रहे हैं। और उदय कहाँ होने जा रहे हैं? आपके कुंडली के सप्तम भाव में, जो कि विवाह का, पार्टनरशिप का भाव होता है। तो आइए जानते हैं कि आप makar rashi वालों को इसका क्या परिणाम मिलने वाला है। सबसे पहली बात तो मित्रों, शुक्र के उदय होने का सबसे बड़ा इफेक्ट दो लोगों पर पड़ेगा। पहला तो जो वैवाहिक हैं, मतलब जो विवाहित हैं, जिन्होंने विवाह कर लिया है, उनका वैवाहिक जीवन सुखमय बनना शुरू हो जाएगा। पिछले कुछ दिनों में 3 अगस्त से अभी तक के बीच में जो झगड़े, तकरार, मनमुटाव चल रहे थे, वो मनमुटाव ऑटोमेटिक दूर होने लगेंगे। वैवाहिक जीवन सुखमय बनने लगेगा, जीवन साथी के साथ मधुर पल बीतेंगे, जीवन साथी के साथ आप अपनी हर बातें शेयर कर सकेंगे और जीवन साथी के साथ आप बाहर घूमने जा सकेंगे। तो वैवाहिक लोगों के लिए और लव रिलेशनशिप वाले लोगों के लिए ये गोचर वरदान है। किस्मत चमकने वाली है आप मकर राशि वा-, राशि वालों की शुक्र के उदय होने के फलस्वरूप, क्योंकि सप्तम स्थान में शुक्र को बहुत अच्छा माना गया है। अब देखिए क्या क्या आपको मिलने वाला है। यदि आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो आपको भारी लाभ प्राप्त होने की संभावना है। भारी लाभ, मैं थोड़ा बहुत भी नहीं बोल रहा हूँ, भारी लाभ। इसीलिए पार्टनरशिप के बिजनेस वालों खुश हो जाइए, आपके अच्छे दिन आ गए। इस गोचर में आपके सभी कार्य सफल होते जाएंगे। जो कार्य पिछले हफ्ते दो हफ्ते से अटक रहे थे, फंस रहे थे, बाधाएं आ रही थीं, वे कार्य अब धीरे-धीरे पूरे होते हुए दिखाई देंगे। आप महसूस करेंगे कि आपकी इनकम भी बढ़ने लगी, इनकम भी आपकी इंक्रीज होने लगी, पैसे भी आने लगे। वो चाहे दुकानदार हो या फिर कोई भी प्राइवेट सेक्टर का काम करने वाले लोग हों, डेली बेसिस पर काम करने वाले लोग हों, इनकम में वृद्धि आपको देखने को अब मिलना शुरू हो जाएगी। मुझे लगता है कि बहुत से लोगों को एक दिन पहले यानी कल से या आज से इसका प्रभाव शुक्र के उदय का जरूर देखने को मिलने लगा होगा। ठीक है, जो लोग पार्टनरशिप में हैं वो तो फायदे में हैं ही, जो लोग सिंगल व्यापार करते हैं वो लोग भी काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा कमाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है।
आर्थिक स्थिति तो मजबूत होगी ही होगी। जिन लोगों की कुंडली में अगर शुक्र अच्छा हुआ तो इस शुक्र के उदय से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होना शुरू हो जाएगी और आपका जो कर्जा है उस कर्जे को आप चुका सकेंगे। हाँ, एक बात मैं कहूँगा कि अचानक से कोई नया व्यक्ति मिल जाए तो उसके साथ पार्टनरशिप में बिजनेस शुरू मत कर देना, क्योंकि अभी शनिदेव वक्र अवस्था में है, ठीक है, तो धोखा मिल सकता है। अगर पार्टनरशिप का बिजनेस शुरू करना हो तो आप 4 नवंबर के बाद ही शुरू करें तो उसमें ज़्यादा भलाई है। आपका पारिवारिक जीवन सुखद होगा। परिवार में अभी तक जो तनातनी चल रही थी पिछले हफ्ते डेढ़ हफ्ते से, वो तनातनी अब आपको ख़त्म होती हुई दिखाई देगी। ऐसा लग रहा था कि हर सदस्य की बुद्धि विपरीत जा रही है, उल्टी दिशा में जा रही है, हर कोई उल्टा सोच रहा है, स्वयं आप भी उल्टा सोच रहे थे। इस वजह से घर में तनातनी का माहौल बना रहता था। मैं ये नहीं करूँगा तो कोई कहता था मैं वो ये नहीं करूँगा। ये सब अब ख़त्म होता हुआ दिखेगा। अब घर की परिस्थितियाँ, परिवार की का माहौल एकदम शांतिपूर्ण होता चला जाएगा। अब परिवार की टेंशन से आप फ्री हो जाएंगे। इतना ही नहीं, आपके हर कामकाज में आपके परिवार का सपोर्ट आपको मिलेगा, ये देख लीजिएगा मित्रों। तो ये शुक्र का उदय आपका भाग्य चमकाने के लिए आया है मित्रों, इसीलिए आप प्रसन्न हो जाइए और शुक्र के उदय का आनंद लीजिए और खुशियाँ मनाइए। ठीक है मित्रों, तो आज के लिए बस इतना ही। भगवान करे आप आनंदित रहें, खुशी रहें, स्वस्थ रहें। और जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 8540096730। ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मैं शुभकामना करता हूं कि आपका कल्याण हो।